Hello friends, eLearningGang की इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम pf passbook portal के बारे में बात करने वाले हैं। pf passbook portal में बहुत सारे इंपॉर्टेंट चेंजेस हुए हैं। पूरा जो फॉर्मेट था pf passbook का बहुत ही ज़्यादा चेंज कर दिया गया है। आपको बहुत सारे एडिशनल इन्फॉर्मेशन अब pf passbook में दिखाई देते हैं। क्या चेंजेस हुए हैं जल्दी से ओवरव्यू हम ले लेते हैं। पासबुक ओपन करने के लिए आपको EPFO की साइट पर जाना है, E P F India dot gov dot in, ठीक है। इस पेज पर आपको ई पासबुक का ऑप्शन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको इस तरीके से नया पेज ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हो इसका फॉर्मेट भी चेंज हो गया है। अब आपको यूएन नंबर इंटर करना है, पासवर्ड और कैप्चा कोड और साइन इन पर क्लिक करना है। साइन इन पर क्लिक करते ही इस तरीके से आपको डैशबोर्ड दिखाई देता है। आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारे चेंजेस हो गए हैं और ऑप्शन देखिए ऊपर बहुत सारे ऑप्शंस आ गए हैं, ठीक है। होम, Profile, उसके बाद पासबुक, उसके बाद क्लेम्स, उसके बाद Service history, उसके बाद यहाँ पर कैलकुलेटर भी दिया गया है, अलग-अलग कैलकुलेटर, ठीक है। तो बहुत सारे यहाँ पर आपको अलग-अलग फैसिलिटीज़ दे दी गई हैं जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हो। होम पेज पर आप देख सकते हो तो यहाँ पर आपको टोटल pf का बैलेंस दिखाई दे रहा है, ठीक है। उसके अलावा ऊपर मेंबर वाइज बैलेंस भी है और क्लिक करते ही इस तरीके से लिस्ट आ जाता है। यहाँ पर अवेलेबल बैलेंस दिखाई देता है हर एक मेंबर आईडी का। ये जो बैलेंस होता है वो एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का pf कंट्रीब्यूशन होता है, इसमें पेंशन इंक्लूड नहीं होता है। अब इन सब मेंबर आईडी का टोटल अमाउंट नीचे आपको दिया गया होता है, ये टोटल pf balance होता है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर करंट स्टेबलाइजमेंट का डिटेल दिखाई दे रहा है, करंटली कहाँ पर काम कर रहे हैं। और नीचे देखिए यहाँ पर पूरा डिटेल दिया गया है, ठीक है। करंट कंपनी में आपका कितना पीरियड हो गया है काम करके वो भी यहाँ पर दिया गया है। और नीचे आएंगे तो यहाँ पर व्यू पास्ट Service history का लिंक है, इस पर क्लिक करेंगे तो Service history जो पुरानी कंपनी का है दिखाई दे जाएगा। यहाँ ऊपर भी Service history का ऑप्शन है, तो सेम पेज पर ही जाते हैं तो आगे चलकर इसको हम देखने वाले ही हैं, ठीक है। फिलहाल होम पेज हमने देख लिया हुआ है, अब हम Profile पर क्लिक करेंगे। Profile में आप देख सकते हो पर्सनल डिटेल है, बेसिक डिटेल है, केवाईसी का डिटेल है और केवाईसी वेरिफिकेशन का डिटेल्स है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो कि आपका सब कुछ डिटेल जो है अपडेट है या नहीं है, ठीक है। और कुछ भी रॉन्ग होगा तो केवाईसी के जरिए आप इसको सही भी कर सकते हो। केवाईसी के लिए आपको पोर्टल पर login करना पड़ेगा। ऑलरेडी वीडियो हमने बनाया हुआ है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है, चेकआउट कर लीजिएगा। अब Profile के बाद बगल में पासबुक का भी ऑप्शन है। पासबुक का पेज कुछ इस तरीके से दिखाई दे जाता है। यहाँ ऊपर आपको ड्रॉप डाउन दिखाई देगा, यहाँ पर मेंबर आईडी आपको दिखाई दे जाएंगे अगर मल्टीपल मेंबर आईडी होंगे तो, ठीक है। जिस मेंबर आईडी का आपको pf का बैलेंस चेक करना है, पासबुक डाउनलोड करना है, उसको आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। जब सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पर आपको pf का बैलेंस दिखाई दे जाता है और यहाँ पर आप देख सकते हो डायग्राम वगैरह भी दिए गए हैं, ठीक है। स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो अब इस तरीके से यहाँ पर प्रॉपर पासबुक आपको दिखाई दे जाता है। यहाँ पर आपको pf का बैलेंस, एम्प्लॉय का, एम्प्लॉयर का और उसके साथ साथ पेंशन का भी बैलेंस आपको यहाँ पर दिखाई दे जाता है। ओपनिंग बैलेंस, पूरा ट्रांजैक्शन और क्लोजिंग बैलेंस सब कुछ यहाँ पर दिखाई दे जाता है।
ये वाला पुराने वाले से मैच होता है, ठीक है। इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हो, यहाँ पर डाउनलोड एज पीडीएफ का बटन है। इसके अलावा आप पासबुक को ईयर वाइज भी चेक कर सकते हो, 2021 का, 22 का, 23 का, यहाँ पर साल दिया गया होगा। हमारे केस में 2023 दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि जो कंपनी हमने सेलेक्ट किया हुआ था वहाँ पर एम्प्लॉय ने सिर्फ 2022 तक ही काम किया था, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर व्यू टैक्सेबल डेटा का भी एक बटन है, इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपको डेटा दिखाई दे जाता है। आपका कंट्रीब्यूशन कभी-कभी टैक्सेबल हो सकता है, इससे रिलेटेड कुछ रूल है, हमारे केस में तो नहीं है, बट इन केस आपके केस में अगर होगा तो टैक्सेबल वाले बॉक्स में आपको अमाउंट दिखाई दे जाएगा कि कितना pf का कंट्रीब्यूशन आपका टैक्सेबल है, या इन केस कोई इंटरेस्ट टैक्सेबल है तो वो भी आपको दिखाई दे जाएगा, ठीक है। हमारे केस में नहीं है, इसको हम क्लोज कर देते हैं। अब पासबुक के बाद बगल में क्लेम्स का ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या फीचर्स ऐड किए गए हैं। तो जो भी आपने क्लेम्स किए होंगे pf एडवांस का या टोटल pf का, वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। टोटल क्लेम का अमाउंट दिखाई देगा, फिर कितना अप्रूव हुआ है, कितना रिजेक्ट हुआ है, कितना पेंडिंग है, सब कुछ यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा। हमारे केस में कोई भी क्लेम नहीं किया हुआ है, लेकिन मैं आपको एक ऐसा डेमो दिखा देता हूँ जिसमें कि क्लेम किया गया है। इस वाले डेमो में देखिए टोटल क्लेम्स 4 हैं और चारों सेटल हुए हैं क्योंकि हमने सही तरीके से फॉर्म भरा हुआ था, तो एक भी रिजेक्ट नहीं हुआ है, ठीक है, कोई पेंडिंग भी नहीं है। टोटल जो अमाउंट विड्रॉ किया गया है चारों क्लेम में वो 1 लाख से ऊपर है। और नीचे देखिए क्लेम का डिटेल भी दिया गया होगा, कोई अगर पेंडिंग है तो उसका डिटेल दिया गया होगा, कोई सेटल हो गया तो उसका, कोई रिजेक्ट हो गया तो उसका भी। जैसे हमारे केस में सेटल है तो सेटल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पूरा डिटेल दिया गया होगा, ठीक है। क्लेम का आईडी, किस दिन रिसिप्ट हुआ, मेंबर आईडी, फॉर्म टाइप और किस डिस्क्रिप्शन मतलब किस रीजन से पैसा विड्रॉ किया गया था, कितना अमाउंट और अप्रूव कब हुआ है, सब कुछ यहाँ पर दे दिया गया है। क्लेम्स के बाद Service history है। Service history के पेज पर जितनी भी कंपनियों में आपने काम किया हुआ है या अभी आप काम कर रहे हो, सब कुछ यहाँ पर आपको दिखाई दे जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपको ज्वाइनिंग डेट, एग्जिट डेट, कितने दिन आपने काम किया हुआ है, कितने दिन आपने काम नहीं किया हुआ है, सब कुछ यहाँ पर दिखाई दे जाता है। टोटल सर्विस पीरियड भी दिखाई दे जाता है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर ग्राफ भी बनाकर दिया गया है, ठीक है, ये अच्छा दिखाई दे रहा है। उसके अलावा सर्विस ओवरव्यू का भी ऑप्शन हमें दिखाई दे जाता है। टोटल एक्सपीरियंस भी आप यहाँ पर देख सकते हो, मतलब जितनी भी कंपनियों में आपने काम किया हुआ था उसका टोटल एक्सपीरियंस यहाँ पर हमें दिखाई दे जाता है, ठीक है। और कब से आप काम कर रहे हो ये भी दिखाई दे जाता है और टोटल एनसीपी डेज भी यहाँ पर दिखाई दे जाता है, ठीक है। अब एनसीपी का मतलब होता है नॉन कंट्रीब्यूटरी पीरियड, मतलब वो पीरियड जिसमें pf जमा नहीं हुआ है। अब Service history में आप देख सकते हो बहुत सारी जगह पर डेट ऑफ एग्जिट अवेलेबल नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये बहुत ही कॉमन है, बहुत सारे इंप्लॉय होते हैं जॉब छोड़ देते हैं लेकिन उनका डेट ऑफ एग्जिट अपडेट नहीं होता है। तो इनकेस आपका भी ऐसा कुछ सीन है तो आप डेट ऑफ एग्जिट खुद से भी अपडेट कर सकते हो। हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। अब Service history के बगल में ही कैलकुलेटर का भी आपको ऑप्शन दिखाई दे जाता है, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर तीन कैलकुलेटर है। epf calculator पर क्लिक करके चेक कर लेते हैं। क्लिक करते ही इस तरीके से कैलकुलेटर आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर मेंबर आईडी है, नाम है, करंट pf balance भी दिखाई दे रहा है, ठीक है, पेंशन इसमें इंक्लूड नहीं है। अब मंथली वेजेस जो सैलरी वाला है वो भी यहाँ पर दिखाई दे जा रहा है। एवरेज जो इंक्रीमेंट हो सकता है पर एनम वो भी यहाँ पर दिखाई दे जा रहा है। इसको आप चेंज भी कर सकते हो, ठीक है, यहाँ पर उन्होंने एक गेस के तौर पर रखा हुआ है। फिर वॉलंटरी pf कंट्रीब्यूशन अगर कुछ कर रहे हो तो वो भी आप यहाँ पर इंटर कर सकते हो। करंट एज क्या है, उसके बाद रिटायरमेंट एज क्या हो सकता है, ठीक है, सारे डिटेल को आप चेंज भी कर सकते हो। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, तो ये सब आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। और ये जो कैलकुलेटर है आपको बता देगा कि अगर अट्ठावन साल तक आप pf डिडक्ट करवाते हो तो कितना पैसा जमा होगा। कैलकुलेट पर क्लिक करोगे तो ये आप देख सकते हो अठारह लाख अड़तीस हज़ार के आसपास अमाउंट जमा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर करंट pf balance अट्ठाईस हज़ार है और आप जमा करोगे पाँच लाख सोलह हज़ार एक सौ पचास, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन एक सत्तावन आठ सौ चौवन हो जाएगा और इंटरेस्ट ग्यारह लाख के आसपास आप अर्न करोगे। कितने साल लिए लगभग 28 साल का यहाँ पर अमाउंट आ गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप कंप्यूटेशन कर सकते हो। ध्यान देना है जब तक आपको काम ना हो pf का पैसा आप विड्रॉ मत करिएगा, बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर आपको रिटर्न मिल जाता है और सेफ भी होता है, ठीक है। अब ये तो एक एग्जाम्पल था। ऊपर यहाँ मेंबर आईडी है, इस पर क्लिक करोगे ड्रॉप डाउन दिखाई दे जाता है। दूसरा किसी कंपनी का भी या मेंबर आईडी को आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे ही सेलेक्ट करोगे वहां की सैलरी के हिसाब से अपने आप डिटेल यहां पर ऑटोमेटिकली फीड हो जाता है, ठीक है। और आप इसको चाहो तो एडिट भी कर सकते हो। उसके बाद कैलकुलेट पर क्लिक कर सकते हो और जैसे कि आप देख सकते हो दूसरे केसेस में 67 लाख तक यहाँ पर दिखाई दे रहा है, 58 मतलब रिटायरमेंट के एज तक। तो इस तरीके से आप कैलकुलेशन खुद से भी कर सकते हो, मेंबर आईडी की मदद से भी कर सकते हो, जिस तरीके से आप करना चाहो उसी तरीके से आप अपने ईडीएलआई और पेंशन का भी कैलकुलेशन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर फीचर्स तो बहुत सारे ऐड किए गए हैं, हमने देखा यहाँ पर अलग-अलग टैब आ गए हैं, बहुत सारे कैलकुलेटर आ गए हैं, बहुत सारे डायग्राम भी आ गए हैं जो कि देखने में अट्रैक्टिव लगते हैं। I hope कि आपको भी ये नया फॉर्मेट अच्छा लगा होगा। यहाँ पर जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन और फीचर्स ऐड किए गए हैं आपके काम में आएंगे। स्टार्टिंग में कुछ लोगों को दिक्कत हो सकता है नेविगेशन में, मतलब कौन से ऑप्शन कहाँ पर हैं पता नहीं चलेगा, लेकिन एक दो बार जब यूज़ करोगे आपको समझ में आ जाएगा। कोई इशू अगर आता है तो आप नीचे कमेंट करके भी पूछ सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक आप हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। धन्यवाद।